वाइटमिन D की कमी हड्डियां ही नहीं या दाज भी कमजोर कर देती हैं ऐसा हम नहीं रिसर्च कहती है वाइटमिन D के बारे में हमेशा सुनते आए कि वाइटमिन D हड्डियों की मजबूती के लिए सरूरी है फिर ये रिसर्च भी सामने आई कि वाइटमिन डी इम्यून सिस्टम के लिए भी उतना ही अहम है फिर वाइटमिन डी की कमी का तालुक जियाबती, दिल के अमरास और सांस की बिमारियों से भी साबित हुआ और अब यूनिवरस्टी ऑफ साउथ आस्ट्रेलिया में होने वाली एक हालियर रिसर्च में ये बात सामने आई है कि वाइटमिन डी की कमी डिमेंशिया और फालिच के खत्रे से भी जुड़ी है डिमेंशिया बिमारियों का ऐसा मजमुआ है जो किसी भी शक्स की इलमी सलाहियतों को मतासर करता है डिमेंशिया लोगों की सोचने, याद रखने और आम तोर पर बातचीत करने की सलाहियत को मतासर करता है इस वक्त दुनिया भर में 55 मिलियन अफराद डिमेंशिय के साथ जी रहे हैं और रिसरचर्स के अंदाजे के मताबिक 2030 तक ये तादाद 78 मिलियन हो जाएगी इसलिए अपनी सिहत का खास ख्याल रखें और वाइटमिन डी अपनी खुराद और लाइफस्टाइल का हिस्सा बनाएं